IRPM Honours part third के पेपर फिफ्थ के लास्ट और अंतिम चैप्टर जो श्रम संघ के अधिनियम 1926 है, उसके ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
IRPM Honours के पार्ट थर्ड के पेपर फिफ्थ का अंतिम चैप्टर है Shram sangh Adhiniyam 1926। इसके ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को चलिए हम लोग जल्दी जल्दी से जान लेते हैं। पहला ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, Shram sangh Adhiniyam 1926 में लागू हुआ था। तो जी हाँ, Shram sangh Adhiniyam 1926 ईस्वी में लागू हुआ था। तब तक जो है एटक की स्थापना हो चुकी थी और वो भारत का राष्ट्रीय स्तर पर सबसे पहला श्रम संघ बना था। चलिए दूसरा प्रश्न जो है, श्रम संघ में श्रमिक यानी कि सदस्य की न्यूनतम संख्या सात होनी चाहिए। तो जी हाँ, श्रम संघ के पंजीकरण के लिए हमेशा न्यूनतम संख्या सात होनी चाहिए। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सत्य हो जाएगा। तीसरा प्रश्न, सोसाइटी रजिस्ट्रेशन अधिनियम 1860 से लागू हुआ था। तो जी हाँ, ये सोसाइटी एक्ट अधिनियम जो है रजिस्ट्रेशन अधिनियम 1860 से लागू हुआ था। सहकारी समिति अधिनियम 1912 ईस्वी में लागू हुआ था। तो इसका आंसर भी क्या हो जाएगा? सत्य हो जाएगा। सहकारी समिति अधिनियम 1912 ईस्वी में लागू हुआ था, जबकि कंपनी अधिनियम 1926 से ही भारत में लागू है। तो इसका आंसर भी क्या हो जाएगा? सत्य हो जाएगा। छठा प्रश्न, श्रम संघ की सदस्यता प्राप्त करने की न्यूनतम उम्र 15 वर्ष है। तो बहुत जगह जो है आप सभी कोई सोचेंगे कि ये इसका आंसर तो गलत होगा, लेकिन गलत नहीं होगा। अभी 1926 के Shram sangh Adhiniyam के अनुसार कोई भी व्यक्ति अगर किसी उद्योग का श्रमिक है और उसकी उम्र 15 वर्ष है, 15 वर्ष से अधिक है लेकिन 18 से कम है, तो वो सदस्य बन सकता है श्रम संघ का। तो आप सभी को ध्यान में रख लेना है कि न्यूनतम उम्र 15 वर्ष ही चाहिए, ठीक है। लेकिन उसको संपूर्ण लाभ 18 वर्ष के बाद ही मिलता है। उससे पहले वो जो है उसका ना ही अध्यक्ष बन सकता है, ना ही उपाध्यक्ष बन सकता है, केवल सदस्य बनने रह सकता है। चलिए सातवां प्रश्न की बात करें तो सातवां प्रश्न है, श्रम संघ को राजनीतिक कोष गठन का अधिकार प्राप्त है। जी हाँ, श्रम संघ को राजनीतिक कोष गठन करने का अधिकार प्राप्त है। वो Shram sangh Adhiniyam 1926 ईस्वी के अधिनियम द्वारा जो है इनको कोष कोष गठन करने का अधिकार प्राप्त है, जिसके अंतर्गत वो जब चुनाव होने वाला होता है किसी राष्ट्रपति का या किसी एमएलए, मान लीजिए कोई भी श्रम संघ का जो है अध्यक्ष खड़ा होना चाहता है किसी निर्वाचन में, तो वो खड़ा हो सकता है। उसी के लिए राजनीतिक कोष का गठन किया जाता है। आठवां और अंतिम प्रश्न है, अवयस्कों को सदस्यता देना श्रम संघ का दायित्व है। अगर कोई श्रमिक किसी उद्योग या संस्थान में कार्य कर रहा है लेकिन उसकी उम्र 18 साल नहीं हुई है, तो वो उसको सदस्यता देगा कौन? तो श्रम संघ उसको सदस्यता अब अनिवार्य रूप से देगा, क्योंकि वो उसका दायित्व होता है। तो इसका आंसर भी क्या हो जाएगा? सत्य हो जाएगा। अभी थोड़ा देर पहले ही मैंने बताया था। इस प्रकार से संपूर्ण चैप्टर का ऑब्जेक्टिव प्रश्न समाप्त होता है। और ऑल द बेस्ट आपके एग्जामिनेशंस के लिए।